हेलो जी रादिकृष्णा जैमातादी कैसे हो आप सब उमीद करते हूं कि आप अच्छे हों और अपने घरों में स्वस्थ और स्वरक्षित हों स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर तो आज मैं जा रही हूं गनागू मैं भी और वहां से और जगा फे भी सकी तो आपके साथ जरूर सेयर करोंगी और अब भी जा रही हूं बसней लेने वहां पर अपने गाउम में तो यहां से यहां से में पैदल जाओंगी और अब आपके साथ सिद्धे गाउं में ही मिलती हूँ क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाती है अगर पूरे रास्ते में वीडियो लगे बनाने तो राम राम चैमा तो मैं भी पहुंची अपने गाउं में जहां से हम बस लेते हैं बस दी आई तो हम बढ़ चुके हैं बस में मैं और में साथ जो गाउं की लड़्चे जा रहे थी तो अगर मैं एक मिनट भी लेट हो जाती तो बस में से छूठी जाती और ये देखें हमारे पहाड़ों का प्यारा सा नजारा यहां से चारों तरब को बहुत ही प्यारा द्रिश्या मिलता है देखने को और पारवाली भार्डियों में बरभ भी बढ़ चुकी है जहां, पर चमबा और पता नि, कौन-Kौन से जगा इए तो यहां से बहुत ही प्यारा भी हुआता है और यहां की वीडियो में ने आपके साथ कई वार पहले भी शेयर करी है तो बस चले गई दाडला घाट के लिए और हम चाहेंगे गनागू घाट वाली साइट को तो यहां पर हम बस से उतर गए डैम के पास और गनागू में बहुँ जादा ठंड होती है तो यह थी मेरे साथ गाओं की लड़चे और आपको मैं आगे ही बताती हूँ कि हम कहां जा रहे हैं तो हम पहुंच चुके हैं सेरपूर में और यहां पर थी हमारे यहां पर संगठन की मिटिंग और यहां पर सर्च भी आए हुए हैं कुनिहार ब्लॉक से इन्होंने हमारे को बहुत सारी जानकारी भी दी और यह हमारे को बहुत जादा स्पोर्ट करते हैं मैं इनका बीदी की गहलाईयों से बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ अपने सर्चे का भी और यहां पर देखे कितनी सारी मसीने लिए हमने तो हमारे स्वयम सेता स्मू की सभी महलाओं का एक जैसे स्वयम सेता स्मू की सभी महलाएं तो पंचायत में एक संगठन बनाए उसमें हमारे को यह मसीने में लिए घास काटने की और पावर टिलर है है कई माझी निआ यहां पर घास काटने की और पावर टिलर लकड़ी निकालनी की मसीन और मक्की के दाने प्लास्टिक की पतले होती है तो यह है पतले बनाने की मसीन और यहाँ पर यह रखा है जो हमारे को संगठन में सामान मिला और यह बना हमारा ओफिस हम नोकरी में लग गए है अलमारी भी अच्छी आना मैं मज़ा कर रही हूं यहां पर यह जो हमारा संगठन बना है पूरी पंचायत का उसका ओफिस है और यहां पर यह अब यह अब यह नया सामान आया है मैं पता नहीं क्या-क्या बोड़ रही हूं अभी माप करना मुझे और यह अफिस बना है यहां पर बैठने के लिए कुर्सियां और यह समान रखने के लिए आलमारी और जैसे लिखने का काम करना हो तो उसके लिए एक काउंटर जैसा है तो अब हम चल पड़े घर के लिए और हमारी बस निकल चुकी थी तो हम जा रहे हैं पैदल और हम पहुंच चुके गनागो घाट में तो मैंने पहले वीडियो नहीं बनाई हमने यहां पर बैंक का काम भी करवाया और समान बगयर भी लिया तो अब हम यहाँ पर बस का बेट कर रहे हैं और हमारी बस भी आ चुकी है किमकि यहाँ से भी बहुँ ज़्यादा सहरा हो जाता है अगर हमारे को यहाँ से भी बस मिल जाती है घर तक घर तक तो क्या पर चलो गाउं तक ही मिल जाए हुए है वह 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 अच्छा है तो देखे सुरह देची कितने प्यारे लग रहे हैं और आप पांच बचे का टाइम है तो सुरह देची भी छिखने वारे हैं और यह बस जाएगी हमारे काम से होते हुए आपको पता ही है कि हमारे काम से घर दूर बढ़ते हैं और यहां पर कच्छा रोड है धूली धूल हो जाती है चारो तरफ को और यह है वो घर जहां पर साधी थी पहले और गाउं तो आपने पहचानी लियाओगा यहां से हमारे पहाडो का बहुत ही प्यारा दृश्य देखने को मिलता है और आजकल हमारे पहाडो में बहुत जादा ठंड हो चुकी है सूख ही ठंड तो बिमार होने का भी डर रहता है और यह है हमारे गाउं गाउं और घर हमारे गाउं से थोड़ा दूर पड़ते हैं तो अगे है यह मदुदीदी का घर और यह पर इनकी इनकी साथ आए दूसरी इनकी जो देवरानी नेचे रहते हैं यह पर गाउंगे और वहाँ से जा रहे थे इनकी देवरानी के पास तो यह भी हमारे साथ ही आए बस मैं कि देखिए कितना मुश्किल होता है इतनी बड़ी बस संभालना और इतने आदमियों को संभालना मैं तो देखे ही हरान हो गई कि कैसे इतनी बड़ी बस और कैसे संभालते हैं इसको तो हम यहां पर उतर जाएंगे और यह उत्रे दिद्दी के साथ तो बस चले गई फिर से और हम चले अपने घर के लिए यह मैंने सामान लिया था कुछ और पहले मैं वीडियो नहीं बना सकी क्यूंकि हमारे बच छुट जानी थी फिर तो यह आ गए दिद्दी के सास और मैं इनके घर भी रास्ते में ही आते हैं जहां से हम पैदल जाते हैं यह हैं इनके छोटे वाले बहुत का घर यानिकि मैं दुठा कर दीती थी तेवराही का घर अब हम चल पड़े घर के लिए तो अब मैं चली अपने घर के लिए और जो गाओं की दू लेट चे गई थी ओच लगी अपने घर को तो यह मैंने गायों के लिए लाया समान यह गूड़े गायों के लिए ने कट्टू के लिए इसमें गूड़े डाल दाए और यह जाना पड़ेगा और देखे सूर्यदेव जी छप चिप चुके हैं और मुह में डाली है मैंने टोफी अब मैं आगे वीडियो नहीं बना पाऊंगी आगे नहीं बनाऊंगी क्योंकि अभी जंगल का रास्ता है और दोड के जाना पड़ेगा घर को